रंबीर कपूर की फिल्म एनिमल सिनेमा घरों में बवाल काट रही है। रंबीर कपूर के अलावा विलन के रोल में बॉबी दे ओल और रंबीर की पतनी बनी रश्मिका मंदाना भी एहम किरदारों में है। जो सोशल मीडिया पर आग की तरह वाइरल हो रहा है। इस वाइरल वीडियो में आप साफ तौर पर बॉबी देओल को रोते हुए देख सकते हैं। बॉबी देओल की उम्र इस समय 55 साल के करीब हो चुकी है। लेकिन जिस तरीके से उन्होंने अपना खतरनाक विलन अवतार एनिमल फिल्म में दिखाया है, वो वाकई में काबिले तारीफ है। हालांकि कई मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो बताया जा रहा है कि बॉबी देओल का ये वीडियो उस समय का है जब बॉबी देओल एनिमल फिल्म की सफलता को देखने के बाद अपने आंसुओं पर काबू नहीं कर पाए। तो वहीं दूसरी और ये बताया जा रहा है कि फिल्म एनिमल में उनके साथ धोखा हुआ है। रंबीर कपूर की फिल्म एनिमल में विलन का किरदार निभाने वाले बॉबी देउल इस समय बहुत ज्यादा नाराज भी बताये जा रहे हैं। और उनकी नाराजगी की वजह है उनके साथ हुआ धोखा। इस फिल्म में रंबीर कपूर के सामने बॉबी देउल काफी भारी दिखाई दे रहे थे। और बॉबी देउल ने खुद बताया था कि वो एनिमल फिल्म के लिए करीब डेड़ साल से खुद के उपर काफी महनत कर रहे थे। लेकिन जब फिल्म एक साल बाद रिलीज हुई तो उनकी कड़ी महनत के बदले उन्हें धोखा मिला। फिल्म में विलन बॉबी देउल के सिर्फ तीन सीन्स हैं और उनका कोई भी डायलॉग नहीं है। फिल्म में बॉबी देउल को एक गूंगा विलन बनाया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि फिल्म एनिमल से बॉबी दियौल के कई सारे सीन्स काटे गए हैं, जिने शूट तो किया गया था, पर फिल्म में उन्हें नहीं डाला गया, और ये सभी बातें बॉबी दियौल के चाहने वालों को चुब रही है. फिल्म एनिमल में लोगों ने बॉबी दियौल के किरदार को पसंद तो किया, लेकिन उनकी छोटी सी प्रेजन्स की वजह से ही, लोग इस फिल्म के डाइरेक्टर संदीप रेड़ी वांगा से काफी ज्यादा नाराज बताए जा रहे हैं. लगभग 3 घंटे 21 मिनट लंबी इस फिल्म में बॉबी दियौल का किरदार मुश्किल से करीब 15 से 20 मिनट का ही है, जिसमें वो रणबीर कपूर के किरदार पर भारी पढ़ते हुए नजर आ रहे हैं. वहीं लोगों का कहना है कि ये प्रोड्यूसर और डायरेक्टर की चाल भी हो सकती है. जहांपर उन्होंने देखा कि फिल्म के टीजर और ट्रेलर में बॉबी दियौल कैसे रणबीर कपूर पर कहीं न कहीं भारी पढ़ रहे हैं, तो उन्होंने बॉबी दियौल के कई सारे सीन्स को फिल्म से कटवा दिया, और बॉबी दियौल को इसकी भनक तक नहीं लगने बॉबी दियॉल की एंट्री फिल्म में इंटरवल के बाद होती है और वो फिल्म में कब आये और कब चले गए ये किसी को पता नहीं लगा। बॉबी दियॉल के बीच एक सीन को लेकर बहस हो गई थी. मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक एक सीन जिसमें शाहरुक खान को सनी दियॉल को चाकू मारना था, जिसे शूट करने के लिए सनी दियॉल तयार नहीं थे, क्योंकि सनी का कहना था कि फिल्म में वो एक कमांडो बने है और कोई भी लड़का आकर उसे चाकू मार देगा, तो वो किस बात का कमांडो है? जब सनी दियॉल ने डाइरेक्टर यश चोपडा को ये बात बताई, तो उन्होंने सनी की एक ना सुनी. वहीं जब ये सीन फिल्माया जा रहा था, उस वक्त सनी सचमुच बहुत गुस्से में थे. गुस्से की वजह से सनी ने अपने दोनों हाथों की मुठ़्ी बना कर जेब में डाल दी थी. सनी ने गुस्से से इतना जोर लगाया कि उनकी जीन्स की दोनों जेबे फट गई थी. इस फिल्म में सनी दियॉल एक पॉजिटिव किरदार निभा रहे थे. वहीं शाहरुक खान एक नेगिटिव कैरेक्टर को प्ले कर रहे थे. बावजूद इसके शाहरुक खान को ज्यादा वहवाही मिली थी. इस घटना के बाद सनी दियॉल ने कसम खाली थी कि वो कभी भी यश्राच फिल्म्स के किसी भी प्रोजेक्ट में कभी भी काम नहीं करेंगे, जो उन्होंने करके भी दिखाया. साथ ही शाहरुक खान के साथ भी उन्होंने करीब 20 साल तक बादचीत तक नहीं की. यही बड़ी वज़ा है कि अब सनी दियॉल के छोटे भाई बॉबी दियॉल भी इसी धोखे का शिकार हुए. बॉबी दियॉल अपने किरदार में जान फूंकने के लिए लगभग डेड़ साल से कड़ी मेहनत कर रहे थे. और उन्होंने अपनी बॉडी पर खासा मेहनत भी की थी. लेकिन उनकी मेहनत का फल ऐसा मिलेगा, यह उन्होंने कभी नहीं सोचा था. हालांकि लोगों का कहना है कि अगर बॉबी दियॉल के किरदार को रनबीर कपूर के अकॉर्डिंग बढ़ा दिया जाता, तो कही न कहीं बॉबी दियॉल सारी लाइमलाइट ले जाते, और रनबीर कपूर इस फिल्म में बतौर सपोर्टिंग एकटर ही रह जाते. ऐसे में डाइरेक्टर संदीप रेडडी वांगा ने चाल चलते हुए रनबीर कपूर के कई सारे सीन्स को बड़े पर बड़ा चड़ा कर दिखाया वहीं दूसरी और बॉबी दियॉल के कई सारे ऐसे सीन्स थे जो इस फिल्म में और भी ज्यादा जान डाल देते लेकिन उन सीन्स को फिल्म से ही हटवा दिया और ये सब देखने के बाद बॉबी दियॉल को भी एक बड़ा जटका लगा वहीं बात करें फिल्म एनिमल की तो रनबीर कपूर, रश्मिका मंदाना, बॉबी दियॉल और अनिल कपूर स्टारर एनिमल वर्ल्ड वाइड ओपनिंग डे कलेक्शन के मामले में सिर्फ शाहरुख खान की जवान से पीछे है फिल्म एनिमल ने ओपनिंग डे पर वर्ल्ड वाइड 116 करोड से ज्यादा का कारोबार किया एक सो उन्तीस करोड रुपे के ओपनिंग डे कारोबार के साथ शाहरुख खान की जवान अभी पहले नंबर पर है वहीं पठान ने वर्ल्ड वाइड एक सो पांच करोड रुपे की ओपनिंग ली थी एक बात जो दर्शकों के लिए हैरत भरी थी वो ये कि फिल्म में बॉबी दियॉल का किरदार फिल्म में कुछ ज्यादा नहीं था और एक्टर ने पूरी फिल्म में एक गूंगे का किरदार निभाया था लेकिन बिना कुछ बोले बॉबी दियौल ने जो धमाका किया उसकी जितनी तारीफ की जाए कम ही है कम और म्यूट रोल में फैंस का दिल जीत पाना किसी भी दूसरे एक्टर के लिए चुनौती भरा होता लेकिन फैंस के फेवरेट बॉबी को पता है कि फैंस का दिल कैसे जीता जाता है रंबीर कपूर ने अपने 16 साल के करियर में कुल 20 फिल्में की हैं जिन में से 11 फिल्में फ्लॉप और 9 फिल्में हिट रही करियर के लिहाज से रंबीर कपूर के लिए फिल्म एनिमल काफी एहम है इस फिल्म में रंबीर अपनी लवर बॉई इमिज से अलग एंग्री यंग मैन के रोल में है फिल्म में उनका खुंखार लुक देखकर फैंस हैरान है एनिमल के लिए रणबीर ने खुद को पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म किया है मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस फिल्म के लिए रणबीर ने 30 से 35 करोड रुपे चार्ज किया है आमतोर पर इस से पहले वो 18 से 20 करोड की फीस लिया करते थे शुकरवार को भारतिय बॉक्स ओफिस पर जहां रणबीर कपूर की एनिमल ने हिंदी, तमिल, तेलुगू, मलयालम और कन्नड में 63 करोड रुपे की बंपर ओपनिंग ली वहीं वर्ल्ड वाइड 116 करोड रुपे का ग्रॉस कलेक्शन किया वहीं एनिमल के साथ रिलीज हुई मेगना गुलजार के डायरेक्शन में बनी सैम बहादुर ने शुकरवार को ओपनिंग डे पर निराश किया रणबीर कपूर की एनिमल के सामने ये फिल्म पहले दिन चारों खाने चित्त नजर आई सैम बहादुर ने देश में महज 6 करोड 25 लाक रुपे का नेट कलेक्शन किया वहीं आपको बता दें कि विक्की कोशल, फातिमा सनाशेक और सान्या मलहोतरा की ये फिल्म सिर्फ हिंदी वर्जन में रिलीज हुई है और फिल्म का बजट सिर्फ 55 करोड रुपे है वहीं फिल्म अनिमल का बजट 100 करोड रुपे है फिल्हाल दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही क्या आपने फिल्म अनिमल देखी है? अगर हाँ तो आपको ये फिल्म कैसी लगी? हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा मिलते हैं आपसे अगली एक और नई इंट्रेस्टिंग वीडियो में वीडियो में अन्त तक बने रहने के लिए आप सभी को दिल से धन्यवाद